गाइज आज से हम Bootstrap को स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो Bootstrap क्या होता है, Bootstrap से हम कैसे वेबसाइट क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो गाइज Bootstrap क्या होता है, सबसे पहले इसी वीडियो के अंदर इसका आंसर जानते हैं। देखिए Bootstrap क्या होता है, Bootstrap एक फ्रेमवर्क है HTML की, CSS की और JavaScript की, ठीक है। तो ये एक फ्रेमवर्क है गाइज, और इससे आप क्या कर सकते हैं, आप कुछ ही टाइम के अंदर इससे आप एक वेबसाइट डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। और ये आपकी जो भी वेबसाइट होगी वो प्रॉपरली रिस्पॉन्सिव होने वाली है, चाहे आप कंप्यूटर डिवाइस के अंदर देखो या फिर चाहे छोटी स्क्रीन्स होती है ना जो आपकी बेसिकली फ़ोन डिवाइसेस होती हैं उनके अंदर आप उसको देख सकते हो। प्रॉपर गाइज रिस्पॉन्सिव का काम करेगी। आपको अलग से CSS के अंदर जाके मीडिया क्वेरी की मीडिया क्वेरी को इंपोर्ट करने की कोई ज़रूरी नहीं है, Bootstrap आपका सारा काम कर देगा, ठीक है। और आप जो भी इससे कोड बनाएंगे, जो भी आप इससे कोड लिखेंगे Bootstrap के साथ, तो वो आपका कोड है वो जल्दी फास्ट काम करेगा गाइज, ठीक है। तो गाइज Bootstrap 5 आ चुका है, Bootstrap के काफ़ी वर्जन है। अब Bootstrap के काफ़ी वर्जन जान लेते हैं कि वर्जन कौन कौन से हैं Bootstrap के अंदर, ठीक है। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा गाइज, Bootstrap की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। तो चलिए गाइज हम हमारा गूगल क्रोम को ओपन करते हैं। सबसे पहले गाइज मैंने यहाँ पे प्रॉपरली मेरे Bootstrap को प्रॉपरली ओपन कर लिया है। अब मैं करूँगा क्या, यहाँ पे आके सबसे पहले यहाँ पे टाइप करना Bootstrap, ठीक है। आप Bootstrap 5 कर सकते हो, Bootstrap कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। सबसे पहले जानते हैं कि यार Bootstrap के वर्जन कितने हैं। अभी ट्रेंडिंग में Bootstrap 5 चल रहा है, लेकिन गाइज आप देखोगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट कुछ ऐसी दिखती है। सबसे पहला पेज आपको कुछ ऐसा मिलता है, ठीक है। अब गाइज हम इसके वर्जन के बारे में जानते हैं, तो थोड़ा सा आप स्क्रॉल करने की कोई नीड नहीं है। आप इसके अंदर जाओगे ना, प्रीवियस रिलीजेस के बारे में आपको यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी कि Bootstrap देख सकते हैं 2.3 जो भी आपके वर्जन है, बेसिकली 2.0 ये वाले आपके जो भी वर्जन है, वर्जन वर्जन 1 के अंदर ये वर्जन आया पहले, फिर ये वे यहाँ से अपडेट होता आ रहा है, ठीक है। अब उसके बाद में 3 आया, उसके बाद में 4.0, 4.1, 4.2, 4.3 इस टाइप से अभी गाइज लेटेस्ट के अंदर जो चल रहा है ये हमारा बूट Bootstrap 5.0, ठीक है। तो गाइज बताना चाहूँगा हम इन सभी वर्जन को एक बार स्किप करते हैं। सिंपल गाइज हम सीखेंगे Bootstrap 5, ठीक है। तो गाइज बताना चाहूँगा Bootstrap 4 भी सीख सकते हो, Bootstrap 3 भी सीख सकते हो, लेकिन जो चीज़ ट्रेंडिंग में चल रही है वो चीज़ सीखना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो गाइज आप Bootstrap 4 सीखोगे बेसिकली, या तो इसको अगर आपने ये सीख लिया तो गाइज इसकी कोई नीड नहीं है, ठीक है। अगर आपने ये सीख लिया तो इनकी भी कोई नीड नहीं है। तो आप क्या करो, इसको सीख सकते हो Bootstrap 5 वर्जन 5 को बेसिकली, ठीक है। 5.0 वाला वर्जन है, इसको आप इजीली सीख सकते हो। और गाइज मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे आके ये जो वर्जन Bootstrap 4 है इसके अंदर क्या है।
इसके अंदर जे क्वेरी थी, जे क्वेरी, जी हाँ गाइस जे क्वेरी, आपने नाम सुना होगा जे क्वेरी, तो जे क्वेरी थी, लेकिन Bootstrap के फाइव, Bootstrap फाइव है उस वर्जन के अंदर वो रिमूव कर दी गई है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगर आपको जे क्वेरी यूज़ करनी है विद Bootstrap तो आप Bootstrap फोर पे जाओ, अगर नहीं करना है तो आप Bootstrap फाइव पे आ सकते हो। तो ये गाइज इसके कुछ वर्जन थे, मैंने आप लोगों को दिखा दिए। अब हम इस वेबसाइट पर बैक चलते हैं। तो गाइज मैंने यहाँ पे बैक कर दूंगा मैं इसको, ठीक है, परफेक्टली। तो गाइज अभी हम करते क्या है यहाँ पे आके, सबसे पहले देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इसको रीड करते हैं, build fast responsive sites with Bootstrap, perfect, यही मैंने आपको बताया, ये इसकी डेफिनेशन है, शॉर्ट फॉर्म में बोले तो यही है आपका Bootstrap. तो quickly design and customize responsive mobile first sites with Bootstrap, the world's most popular front end open source tool kit. जी बिल्कुल, featuring Sass variables and mixing, responsive grid system, extensive pre built components and powerful JavaScript plugins, perfectly guys. तो गाइज मैंने बताया HTML है इसके अंदर, CSS है इसके अंदर, और आपकी JavaScript की इसके अंदर मिक्स की गई है, ठीक है। तो गाइज बताना चाहूँगा मैं, ये इससे आपका पूरा फ्रंट एंड एक तैयार हो सकता है और हम करेंगे गाइज, लेकिन सबसे पहले इसके कंपोनेंट्स होते हैं, कुछ टॉपिक्स होते हैं, उसके बारे में जिक्र करेंगे, क्योंकि सबसे पहले इसके जो छोटे छोटे टॉपिक्स होते हैं उनको कवर करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तब जाके आप एक बड़ी लेवल के प्रोजेक्ट को कर पाएंगे, अन्यथा नहीं गाइज, ठीक है। तो गाइज देख सकते हैं, अब मैं एक काम करूँगा, आपको यहाँ पे देखिए इसके थोड़ा सा नीचे आओगे ना आप, तो यहाँ पे गेट स्टार्टेड और आपको यहाँ पे मिलेगा डाउनलोड का बटन। तो गाइज बताना चाहूँगा Bootstrap को आप दो टाइप से यूज़ कर सकते हो, एक है हमारा CDN, ठीक है, और एक है आप उसको डाउनलोड करके। तो डाउनलोड करोगे तो उसके अंदर सारी फाइल्स आ जाएंगी बेसिकली, और ऑफलाइन आप Bootstrap को यूज़ कर सकते हो। बहुत ही सिंपल है, करके दिखाऊंगा मैं, डोंट वरी। तो अब गेट स्टार्ट बेसिकली CDN की बात करते हैं तो CDN के अंदर क्या होता है कि CDN का फुल फॉर्म होता है बेसिकली कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है कि इससे आपको एक लिंक मिलता है और इस लिंक को आप अपने प्रोजेक्ट के अंदर डालते हो, बेसिकली जहाँ पे भी आप काम कर रहे हो वहाँ पे आप इसको डालते हो और फिर आप Bootstrap, Bootstrap पे, Bootstrap पे बेसिकली काम करना स्टार्ट करते हो। तो ये गाइज आपका होता है CDN। आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से भी, लेकिन बेसिकली मैं बताऊंगा गाइज CDN का यूज़ ज़्यादा कीजिए आप, क्योंकि ये बेसिकली इंटरनेट बेसिकली इंटरनेट से कनेक्ट रहेगा तब आपका पेज ज़्यादा से ज़्यादा मतलब ज़्यादा रीड होगा, ठीक है। क्योंकि डाउनलोड के अंदर सारी फाइल्स आ जाती है, लेकिन आपको वो CDN चाहिए जिसके अंदर मतलब जो भी आपने फाइल्स डालनी है वो वो डालोगे। तो आप अपने हिसाब से कोई सा भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जिसको इंटरनेट की प्रॉब्लम हो वो डाउनलोड कर ले उस Bootstrap को, और जिसको बेसिकली इंटरनेट एकदम फास्ट है, कोई कोई इश्यू नहीं है इंटरनेट का इंटरनेट का बेसिकली, तो वो बेसिकली इसका CDN का यूज़ कर सकता है। तो गाइज ये तो हो गई इसको इंस्टॉलेशन की बात, और यहाँ पे दे भी रखा है गाइज, देखिए Installation, installation Bootstrap source Sass and अब ये सास क्या होती है गाइज, बार बार नाम आ रहा है सास, और यहाँ पे भी हमने देखा था सास। तो गाइज ये भी एक CSS का ही पार्ट होता है और इस पर मैं जल्दी ही कंप्लीट करूँगा, इसका भी एक मैं जल्दी ही प्लेलिस्ट ऐड करूँगा। बहुत ही गाइज इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। इसके जैसे आप CSS के अंदर वेरिएबल डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर और भी मतलब इससे CSS से एडवांस ज़्यादा फंक्शनलिटी होती है ना, वो सास के अंदर आप कर सकते हैं, ठीक है। तो उसका भी बना देंगे, डोंट वरी। लेकिन पहले तो आप Bootstrap सीखिए। और गाइस बताना चाहूँगा JavaScript की अभी प्लेलिस्ट चल रही है, उसके अंदर काफ़ी चीज़ें आनी बाकी है, एज एक्स, ठीक है, प्रोमिसेस, एवेट, एसिंक, काफ़ी चीज़ें गाइस इसके अंदर बाकी है। कॉल बैक फंक्शन भी ब-, मैंने प्रॉपरली बताया नहीं, बता दिया बेसिकली फैट एरो फंक्शन होता है वो, लेकिन प्रॉपरली उसके बारे में और ज़्यादा अच्छे से प्रोजेक्ट नहीं बताया मैंने। डोंट वरी गाइज, उसकी भी एक प्लेलिस्ट बेसिकली उसके अंदर भी कम से कम ट्वेंटी वीडियो और आएंगे, ठीक है। तो वो भी गाइज एक बार आ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि Bootstrap की भी साथ साथ चालू कर दे, क्योंकि Bootstrap भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। किसी को जल्द से जल्द वेबसाइट क्रिएट करनी हो तो आप Bootstrap का यूज़ कीजिए। इसलिए मैंने एक जल्दी से इसकी प्लेलिस्ट ऐड कर दी अपने यूट्यूब चैनल पे, और आप इसको फ्री के अंदर एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। चलो बढ़िया, तो ये बातें बहुत हो गई है। अब इंस्टॉलेशन पे देखते हैं क्या लिखा है। देखिए, install Bootstrap source Sass and JavaScript files via npm composer और मीटर। तो गाइस बताना चाहूँगा मैं, अगर आप बेसिकली, बेसिकली नोड जे एक्स का यूज़ कर रहे हो, ठीक है, एन पी एम का मतलब ही होता है नोड पैकेज मैनेजर। तो अगर इस सारे इन चीज़ों के आपको इन चीज़ों के बारे में आपको नहीं पता है अभी, तो डोंट वरी गाइस, इन चीज़ों को आप स्किप कर सकते हो, ठीक है। तो परफेक्टली आप थोड़ा टाइम हो तो आप इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, और काफ़ी चीज़ें यहाँ पे आपको अलाउ एक्सेस करवाई जाएंगी। तो बहुत सिंपल सी है। अब Bootstrap के आइकन्स हैं गाइस, ये काफ़ी आइकन्स भी इसके अंदर हैं। गेट इस Bootstrap आइकन्स, बेसिकली हमने देखा था ना फॉन्ट ऑसम के अंदर, बेसिकली फॉन्ट ऑसम का जब भी कोई प्रोजेक्ट के अंदर काम करते थे तो यूज़ करते थे, तो वैसे ही Bootstrap के भी खुद के आइकन्स हैं, और इसके कुछ ऑफिशियल थीम्स भी हैं, टेम्पलेट्स भी हैं गाइस इसके, ये टेम्पलेट्स हैं इसके, और आप इसके टेम्पलेट्स भी विजिट कर सकते हो। तो गाइस एक काम करता हूँ मैं, उसके टेम्पलेट्स आपको विजिट करके दिखाता हूँ एक बार। इस पर ब्राउज थीम्स में मैं क्लिक करता हूँ और मेरे सामने अभी पेज ओपन होने वाला है। तो गाइज मेरे सामने ये वाला पेज ओपन होता है, Bootstrap कैटेगरीज वाई और themes, the guide, sign in, sign up. Perfectly guys कोई इश्यू नहीं है, लेकिन गाइज फिर भी मैं बताता हूँ। देखिए यहाँ पे आपको बेसिकली, अ, ये कितना ब्यूटीफुल थीम दिया गया है यार। इसका लाइव प्रीव्यू आप करोगे ना तो लाइव प्रीव्यू आपको मिल जाएगा यहाँ पे, तो आप इजीली इस चीज़ को देखिए एक बार, ठीक है। लंच लाइव प्रीव्यू पे मैं क्लिक करता हूँ, एक बार इसका मैं डेमो दिखाता हूँ कितना ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल इसके अंदर थीम्स हैं गाइज। और आपको ये बेसिकली परचेज करने पड़ेंगे गाइज, ऐसे आप इसको यूज नहीं कर सकते, ठीक है।
तो ऐसा नहीं है कि फ्री के अंदर आप यूज़ कर सकते हो, ऐसा आप इससे क्रिएट कर सकते हो गाइज, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आपको ये टेम्पलेट उठाना है तो आपको ये क्या करना पड़ेगा गाइज, परचेज करना ही पड़ेगा। तो इसका मैं दिखाता हूँ गाइज एक बार आपको। सो ऑलराइट गाइज, आप देख सकते हैं मेरी जो बेसिकली टेम्पलेट है वो मैंने जस्ट ओपन की थी, वो ओपन हो चुकी है। कितना ब्यूटीफुल है गाइज, ठीक है। और बेसिकली फ़ोन डिवाइसेस के अंदर वो कुछ ऐसा दिखेगा, इसके अंदर कैरोजल इफेक्ट भी है स्टार्ट। ये देखेंगे गाइज कैरोजल इफेक्ट इसके अंदर कैसे लाया जा सकता है, ठीक है ना गाइज। देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल है गाइज, कितना औसम लग रहा है, ठीक है। और परफेक्टली मैं थोड़ा स्क्रॉल करता हूँ तो ये बेसिकली देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल है। ये किसी कोई शॉपिंग साइट है गाइज, ये शॉपिंग शॉपिंग का टेम्पलेट है बेसिकली, ठीक है। College jacket, black blouse, basically carat fit jeans. तो गाइज देख सकते हैं कितना औसम औसम चीज़ इसके अंदर ली गई है यार। और आई होप ये चीज़ आपको बहुत ही अच्छी लग रही होंगी यहाँ पे। तो बहुत ही अच्छा टेम्पलेट है। अगर आप इसकी रिस्पॉन्सिव की बात करें यहाँ पे आके, तो इस पर आप क्लिक करोगे ना तो आपको यहाँ पे रिस्पॉ बेसिकली फ़ोन डिवाइसेस के अंदर कैसा दिखता है आप देख सकते हैं। इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये आपकी पूरी बेसिकली navigation ओपन हो जाता है। इसको मैं क्लोज कर सकता हूँ यहाँ से। और यहाँ पे आपको बेसिकली जो आपने कार्ड वगैरह सेलेक्ट किया है, है ना, कार्ट वगैरह जो भी आपने शॉपिंग की है वो यहाँ पे ऊपर दिखा देगा सब कुछ गाइज परफेक्ट इसके अंदर आ, है, आप इसको परचेज कर सकते हैं एज इट इज़. चलो गाइज ये तो होगी टेम्पलेट्स की बात। और और भी काफ़ी अच्छे अच्छे हैं यार इसके अंदर। मैं आपको अगर दिखाऊं इसको थोड़ा बैक करके तो आप देख ही सकते हो, आप विजिट कर लोगे मुझे पता है। तो यहाँ पे बेसिकली देख सकते हैं डार्क डार्क के अंदर भी काफ़ी सही है। तो गाइज काफ़ी थीम्स इसके अंदर अवेलेबल ये हमको करवा देता है Bootstrap. और बस Bootstrap का गाइज, लेकिन परचेज को क्यों क्यों करो यार, आप खुद क्रिएट करो ऐसी चीज़ें, वो ज़्यादा मैटर करेगा। बेसिकली परचेज वगैरह कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, अगर आपकी इच्छा तो कर लो, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो बेसिकली ठीक है गाइज, अब हम क्या करते हैं, बैक करते हैं परफेक्टली। तो गाइज मैं एक काम करूंगा, सबसे पहले क्या करूंगा, आपको मैं इसी वीडियो के अंदर इसको इंस्टॉल करके बताता हूं कि Bootstrap को हम बेसिकली इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो गाइज आपको करना क्या है, सबसे पहले गाइज मैं आज बताऊंगा आपको सबसे पहले CDN का यूज़ करके, कल बताऊंगा गाइज मैं इसको डाउनलोड करके आप इसका यूज़ कैसे कर सकते हो। बहुत ही सिंपल है, मैं पहले CDN बताता हूँ आपको, देखिए, और वो आपको काफ़ी अच्छा भी लगेगा और वही आप यूज़ करने वाले हो आगे, डोंट वरी। लेकिन मैं इसको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करूँगा। अब जैसे मैंने क्लिक किया गाइज, मेरा जो मुझे चाहिए था वो पेज ओपन हो चुका है बेसिकली, आप देख सकते हैं, ठीक है। इंट्रोडक्शन पढ़िए एक बार, get started with Bootstrap the world's most popular framework for building responsive mobile first sites with JS deliver and template starter page. Perfect है, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो आप इसको बेसिकली पढ़ लीजिएगा, मैंने पढ़ा हुआ तो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट इसके अंदर करूँगा नहीं। तो अब मैं करूँगा क्या, डायरेक्ट एक काम करूँगा, मैं एक मेरे वी एस कोड पे मैं जल्दी से आऊँगा और एक फोल्डर क्रिएट करूँगा Bootstrap ट्यूटोरियल नाम से। तो आपको बेसिकली बताना भी है तो उसी फोल्डर पे अभी हम काम करने वाले हैं, ठीक है।
सो ऑल राइट गाइज, आप देख सकते हैं मैंने एक यहाँ पे प्रॉपरली क्या कर लिया है, बेसिकली एक फाइल मैंने एक फोल्डर सॉरी क्रिएट कर लिया जिसका नाम है Bootstrap ट्यूट नाम से, ठीक है। इसके अंदर एक काम करूंगा मैं, सबसे पहले एक फाइल क्रिएट करूंगा मैं इसके अंदर, ठीक है। तो वो उसका नाम होगा day one, basically day one, ठीक है, डॉट HTML नाम से मैं इसके अंदर एक फाइल क्रिएट कर लूँगा। परफेक्टली गाइज मैंने इसके अंदर एक फाइल क्रिएट कर ली और ये बोल रहा है extension host terminate, terminate x unacceptably. All right guys, मैंने शायद ये मेरा वी एस कोड यहाँ पे क्रैश हो चुका, मुझे फिर से इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो जल्दी से गाइज मैं एक बार इसको फिर से इंस्टॉल कर लेता हूँ। सो ऑल राइट गाइज, आप देख सकते हो मैंने एक day one dot H T M L नाम से फाइल अगेन क्रिएट कर ली है, ठीक है, और इसके अंदर मैं अभी आ चुका हूँ। अब गाइज मुझे यहाँ पे करना क्या है, देखिए अब आपको बताऊँ, बेसिकली मैं इसका बेसिक टेम्पलेट यूज़ करता हूँ एक बार के लिए। तो मैं शिफ्ट प्रेस वन प्रेस करूँगा और इसका जो एक्सक्लेमेशन मार्क होता है उससे मैं इसका बेसिक टेम्पलेट होता है जिसको बॉयलर प्लेट भी बोल सकते हो, उसको मैं यहाँ पे प्रॉपरली डिफाइन कर रहा हूँ। शायद वो यहाँ पे अभी आ नहीं रहा, तो मैं काम करता हूँ गाइज यहाँ पे आके इसको जल्दी से डिफाइन। सो गाइज आप देख सकते हैं मैंने इसका बेसिक टेम्पलेट डिफाइन कर लिया और मैं टाइटल के अंदर लिख लेता हूँ यार जल्दी से Bootstrap ट्यूट, ठीक है, Bootstrap ट्यूट नाम से मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, लेकिन मैं कुछ नहीं लिखता हूँ, ओनली एक बार मैं इसको एम्प्टी छोड़ देता हूँ। चलो तो गाइज मैं इतना लिख लिया, मान लो कुछ भी लिख लो, ऐसा कुछ नहीं है, वो आपको टॉप पे दिखाई देगा। अब मुझे यहाँ पे करना क्या है, मैं एक काम करता हूँ, एच वन लेता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ हेलो वर्ल्ड, इतना लिखता हूँ, ठीक है। अब गाइज मैं इसको आपको रन करके दिखाऊंगा, तो इसको मैं कॉपी पाथ करता हूँ, यहाँ से आके इस कोड को रन करते हैं एक बार, मुझे दिखाई देगा बेसिकली हेलो वर्ल्ड। इसको मैं ओपन करता हूँ और ठीक है, और गाइज मैं एंटर करता हूँ। अब गाइज जैसे मैंने एंटर किया तो मुझे हेलो वर्ल्ड दिख रहा, परफेक्ट है गाइज, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आपको सभी को पता था। लेकिन गाइज इस फाइल के अंदर मैंने अभी Bootstrap को यूज नहीं किया है। अब गाइज मान लो कि मैं एक काम करूँ, यहाँ पे जाऊँ मैं, और गाइज आप देख सकते हो इसको स्टार्ट करना। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, css के अंदर देखो, copy paste the style sheet link into your head before all other style sheet to load our CSS। तो गाइज आप इजीली, इसका मतलब क्या है कि इस लिंक को आप क्या कीजिए, सबसे पहले तो कॉपी करो और कॉपी करके आपको कहाँ पे, हेड सेक्शन के अंदर बेसिकली, और हेड सेक्शन हमारा कहाँ पे है, ये वाला हेड सेक्शन, इसके अंदर आके जस्ट नीचे कंट्रोल प्लस वी कर दो, ठीक है, इसके जस्ट ऊपर करना है, सॉरी, तो मैंने ऊपर कर दिया, ये मेरी ये कब हो चुका है। चलो और गाइज एक अभी बात नहीं बनी, अभी और करना, देखिए और क्या करना है, देखिए many of our components requires JS के बारे में बेसिकली ये requires of the use of JavaScript to function specific, uh, specifically they require our own JavaScript plugins and proper place one following script just near and, uh, end of your page right before the closing body tag to enable them. जहाँ पे आपकी बॉडी क्लोज हो रही है, ठीक है, उससे जस्ट पहले आपको ये वाला लिंक है, इसका मतलब बेसिकली इतना सा है, इसको आप कंप्लीटली कॉपी करके वहाँ पे चिपका दो। तो ये आपकी JavaScript की फ़ाइल भी बेसिकली। और गाइज बताना चाहूँगा मैं, इसको अगर आप यूज़ कर रहे हो तो आपका इंटरनेट कनेक्शन है वो प्रॉपरली ओपन होना चाहिए। तो गाइज देख सकते हैं मेरा प्रॉपरली यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन है वो कनेक्टेड है, अभी आपको दिखा देगा, डोंट वरी। तो गाइज आप देख सकते हैं मेरा इंटरनेट कनेक्शन यहाँ पे प्रॉपरली ओपन है, मतलब कनेक्टेड है। चलो आपको कनेक्टेड ही रहना है। अगर अब आप कनेक्टेड नहीं हो तो लेकिन एक बार तो गाइज आपको कनेक्ट होना ही पड़ेगा, क्योंकि डाउनलोड करना है को, उसको, ठीक है। तो वो गाइज पार्ट देखेंगे हम सेकंड के अंदर, लेकिन आज बेसिक इसका प्रोग्राम हम रन करते हैं। कंट्रोल एस करता हूँ मैं और यहाँ पे आता हूँ। अब देखिए गाइज आप जो गौर से देखिए, हेलो वर्ल्ड कुछ इस टाइप से दिख रहा है, लेकिन गाइज मैं इसके अंदर ये वाला स्क्रिप्ट एंड ये वाली मैंने इसके अंदर लिंक मैंने इसके अंदर कंप्लीटली पेस्ट किया, तो इससे क्या फ़र्क होता है मैं रिफ्रेश करके आपको दिखाता हूँ। सो थ्री टू वन गाइज अभी देखोगे आप EXCELLENT, कैसा लगा, कैसा लगा गाइज हेलो वर्ल्ड देख सकते हैं, उसका गाइज फैमिली चेंज हो गई, ठीक है। मतलब हमारा Bootstrap परफेक्टली सक्सेस इसके अंदर इंस्टॉल हो चुका है। अब गाइज मैं एक काम करूं, अगर इसके अंदर जाके, ठीक है, ये गाइज आपको अभी समझ में नहीं आएगा लेकिन फिर भी मैं बताता हूँ। देखिए हम अगर गाइज CSS का यूज़ करते थे तो हम कैसे करते थे, बेसिकली इनलाइन को बोलो, एक्सटर्नल जो भी है, इंटरनल कुछ भी बोलो, लेकिन हम क्या लिखते थे, स्टाइल लिखते थे और इसका जो भी कलर होता है गाइज इक्वल्स टू मुझे ग्रीन करना है, तो गाइज मैं ऐसे ग्रीन करता था, ठीक है। इसको मैं रिफ्रेश करूँगा तो परफेक्टली ग्रीन हो जाएगा, हो गया गाइज, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब देखिए, अब आपको क्या करना है, जैसे मान लो आप इसके अंदर ऑलरेडी गाइज क्लासेस होती हैं, तो आप लिखो सिंपल क्लास, ठीक है, इक्वल टू, और इसके अंदर आप लिख दो सिंपल टेक्स्ट, ठीक है, और सक्सेस। अब बोलोगे ये क्या है गाइस, जब भी कलर का वीडियो देखेंगे हम Bootstrap के अंदर तब आपको ये पता चलेगा ये क्या है, लेकिन अभी के लिए गाइस मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ, ऐसा भी किया जा सकता है इसके अंदर। तो टेक्स्ट मैंने सक्सेस लिखा, अगर गाइस मैं टेक्स्ट सक्सेस लिखता हूँ तो गाइज आप देख सकते हो कलर चेंज नहीं हुआ, वैसे ही है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ गाइज डेंजर, डेंजर ओनली, तो डेंजर मतलब रेड, ऑलराइट राइट। तो गाइज मैं इस पर अगेन रिफ्रेश करूँगा तो गाइज ये प्रॉपरली रेड हो चुका है ना गाइज, ऑसम। तो गाइज इससे और भी बेस्ट फंक्शनलिटी इसके अंदर आपको प्रोवाइड की जाएंगी, आपको यहाँ पे बहुत से चीज़ सीखने को मिलेंगी। अब गाइज आपको ये प्रॉपरली लिखना भी नहीं है, आपको इसको कंप्लीटली कॉपी कर लेना। स्टार्टेड टेम्पलेट है बेसिकली, स्टार्टेड टेम्पलेट, इसको आप कंप्लीटली कंट्रोल ए करके इसके अंदर जगह पेस्ट कर दो, सिंपल एस करो। और गाइज आपको इस पर क्लिक करते हुए आपको यहाँ पे मिल जाएगा हेलो वर्ल्ड, जो भी आपको मिलता है हेलो वर्ल्ड यहाँ पे कुछ इस टाइप से दिख रहा है, जो कि हमने यहाँ पे एच वन के अंदर लिखा है, टाइटल के अंदर जो हेलो वर्ल्ड दिख रहा है वो यहाँ पे दिख रहा है।
तो गाइज आई होप आपको ये Bootstrap का पार्ट है ना आज फर्स्ट वाला डे वाला अच्छा लगा होगा, कुछ समझ में आया होगा। अगर नहीं आया तो guys don't worry, don't worry, मैं आपको बताऊंगा पूरा स्क्रैच से, ठीक है। तो गाइज अभी हम कल क्या देखेंगे, कल देखेंगे गाइज इसको डाउनलोड करके यूज़ कैसे किया जा सकता है। अभी हमने CDN को यू-, इसका लिंक, अ, बेसिकली कॉपी किया और पेस्ट किया इसके अंदर, इसके अंदर भी। तो गाइज क्यों ना ऐसा डाउनलोड करके भी इसको यूज़ किया जाए, वो भी देखा जाए। लेकिन यूज़ तो करेंगे गाइज हम CDN का ही, लेकिन डाउनलोड करके भी इसका यूज़ हम करेंगे, ठीक है। तो वो भी आपको बताऊंगा, और जो आपको अच्छा तरीका लगे वो आप, अ, इजीली इसके अंदर कर सकते हो, ठीक है। और बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है, हम इसको बहुत ही, अ, कंप्लीट गाइज इसको अंडरस्टैंडिंग कर लेंगे इसकी, और मुझे पता है इसमें आप मास्टर कर ही लोगे। बेसिकली इसके अंदर कुछ है नहीं मास्टर करने को, लेकिन डोंट वरी, मैं आपको सारे हर एक चीज़ यहाँ पे कवर कर दूंगा। गाइज आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो गाइज, अ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ल-, वो जो आपको करना होता है ना, लाइक शेयर सब्सक्राइब वगैरह कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि और भी इसके अंदर, अ, चैनल के अंदर और भी औसम वीडियो आने वाली है। तो गाइज आज इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you guys so much, take care, bye bye.